पहली बड़ी खबर की बात के लिए तो कौबर्ड एस्पताल में भीशन आग, पांच मरीजों की जुलसकर मौत, गुजरात की राजकोट इस्तित सिवानाद एस्पताल में गुरुवार देराध भीशन आग लगई, जिसमें पांच मरीज जुलसकर मर गए, आग सबसे पहले चार मंजिल वाले इस अस्पताल की पहली मंजिल पर इस्तित आईसियो में लगी है, उपमोकमन्तरी नेतिस भाई पटेल ने बताई कि आग रात करीब जो है 12 बजे आग लगी है, उस वक्त आईसियो में कोरोना संक्रमित 11 मरीज भरती थे, इस में से पांच की मौत हो गई ह इस कॉवेड अस्पताल में कुल 31 मरीज भरती थे, आग की उची उची लप्टो के बाज़े से जो है अन्य मरीज जुलस गये, इन्हें जो है दूसरे अस्पताल में भरती करा गया है, इस अस्पताल ने भरती बाकी मरीजों को भी दूसरे अस्पताल में सिव्ट किया गया राजकोट के पुलिस जो है आयुक्त मनोज अगरवाल ने बताई कि आग के बाकी मंजलों पर फैलने से पहले उस पर काबू पालिया गया अगली बड़ी ख़बर की बात करें तो लालो को तारीख पितारीख जारकंड हाई कोट में जमानत याचिका पर अब 11 दिसंबर को होगी अगली सुनवाई चारा घोटाले में सजाफ़ा आरजडी सुप्रिमो लालो पर साथ यादो की जमानत याचिका पर सुकुरवार्क को एक बर फिट से सुनवाई टल गई है अब अगली सुनवाई 11 दिसंबर को होगी दोपार 12 बजे जश्टीन अप्रेस सिंग के आदालत में शुरू हुई इस दोरान जो है CBI ने लालू की जामनात का बिरोध किया CBI का कहाना था कि अभी लालू की आदी सजा पूरी नहीं से कि राज में आज से आस्मान साप रहेगा ठन बड़ेगी तमिलाडू में आये तूफान निवार का असर सुकुरवार को जार्किन में भी दिखा दिन भर जो है आकास में बादल चाहे रहे और रुक रुक कर बारिश होती रही साथी यूपी में जो है पसीम बिछोब में आया था इसका आसिंग असर भी जारकन के कोई जिलो में दिखा है सनिवार सो जो है इसका असर कम होने का अनुमान है हलाकि इसके बाद सुबाव में धून रहेगी धूप निकलेगी और नुम्तम तापमान गिर सकता है अगली बड़ी खबर की बादकरी तो पीम तीन राज बड़ी खबर की बात करें तो मातम में बदली खुशियां, सड़क किनारे खड़ी ट्रक में कारने मारी टकर, बेटी का तिलक चढ़ा लोट रहे पिता समय चार की मौत, पलामू के जो है चतरपूर में एनेच अन्ठानवे पर सड़क हाथ से में चार लोग की मौत हो गई है, सबी बिहार और अंगाबाद जिले के नबनी नगरवी के रहने वाले थे, कार सबार 55 साल के संजय परसाद अपनी बेटी का तिलक चढ़ाने के लिए पलामू के डालतन गा जाये थे, यहां से लोटने को दौरान गुरुवार रात करीब दो बजे उनकी अल्टु कार अन्य प्रसासन से इसकी सिकायद भी की गई है, अगली बली कबर की बात करें तो राज में अस्पेसल टेस्ट ड्राइब आज से छट पूजा के बाद कितने लोग संक्रमित हुए हैं, इसकी जांच के लिए 28 वा 29 नॉमबर को अस्पेसल रेपिड अंटी जेट टेस्ट कहा गया है कि जो लोग भी बाहर से लोटे हैं या जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री है उनकी आनिवार रोप से जांच करनी है, अगली बड़ी खबर की बात करें जरकन कोरोना बेट को लिकर तो राज में जो है 18,960 सेंपलों की जांच में 0.99% संक्रमित मिले हैं, जरकन में सुक के एक मरीज की मौत हो गई है, राज में अब तक 962 कोरोना मरीजों की मौत हो चुकी है, वही कुल जो है एक लाग 8,500 संक्रमित मिल चुके हैं और इसमें से एक लाग 5,453 स्वस्ट हो चुके हैं, इस समय कुल एक टिप केस 2,162 है, सुकरवार कुरांची से 71, किसी को भूग से मरने नहीं दिया, है मंत, मुकमिंत्री हमंसरे ने कहा कि लंबे संगर्स के बाद अलग राज का सपना पूरा हुआ था, अब राज में आपकी अपनी सरकार है, सब को समनवय बना कर इसे जो है सावारने का समय आ गया है, मुकमिंत्री ने कहा कि यह आपकी स सरकार है, सरकार के गठन के कुछी दिन में करोना को लेकर कई तक लीपे देखी है, सब के घरों के अंदर राने को मजबूर होना पड़ा, याताया, हाट, बजार, उधोग, धन्दे सब बंद हो गए, ऐसे स्थिती में मजदूरों का रोजगार, गरीबों का भोजन, का नौकरी, चाकरी, सब थमसा गई, मुकमंतरी ने कहा कि इस आउधी में किसी को भूख से मरने नहीं दिया, राजुबासियों को हाटो सहित होने से बचाया है, मुकमंतरी सुकुरबार को बरलंगर, रामगर में सहीत, जो सौबरेन, सोरेन के त्विर सेट में सहाधत, हाट के चीफ जश्टीन, डॉक्टर रविरंजन की काफिले में सामिल कार दुरगटना गरस्त हो गई, इसमें सुरक्षा कर्मी घाल हो गए, इन्हें जो जुम्रित दिलया के नीजी अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया गया, बताया जा रहे है कि गूमों के पास ट् हो गई, इस साथ समय दो जावान घाल हो गए, अगली बड़ी खबर की बायत करे तो जारकन के बजार में आ गया है धोनी ब्रांड का टमाटर, लोग जल्दी ले सकेंगे ब्रोकली की सबजी, ऐसा लगता है कि टीम इंडिया के सबसे सफल कप्तान और जारकन की सान महांदर प्रांड का टमाटर, चाले सुरुपर परते किलो की दर से बजार में भीक रहा है, तो यो जो ही गारा सो चपन किसम का टमाटर है, धोनी के रांची स्थित 49 एकल के फॉर्म हाउस में इस साल तीन एकल छेतर में टमाटर उगा गया है, कुछ और जो सबजिया भी उगाई ज अगली बड़ी खबर की बात करें तो नई सिक्चा निती में बारवी तक के जो है सिक्चकों के लिए होगा टेक, नई सिक्चा निती के तहट आप जो है बारवी कलास तक की सिक्चक न्यूगती के लिए सिक्चक पातरता परिछा टेट ली जाएगी, इससे चरणबन तरीके से लागो किया जाएगा, नई सिक्चा निती लागो करने की तयारी को लिखर सुकरवार को केंद्रिय मानुसंसा अगली बड़ी कबर की बात करें तो हजारी बाग में आलु वैपारी से लूटे 7 लाग किशान को मारी गोली, किशानों से जो है आलु की खरेदारी करने जा रहे है इस जाग्थाना चेतर के दरिया निमासी नवाल गुपता से सुकरवार की सुबा 7 लाग रुपे अपरिय अपराधियों ने लूट लिये, लूट पास के बाद भागनी के करम में आपराधियों ने एक किशान असोग महता गोली मारधी, असोग महता के शाती में गोली लगी और गंभीर हालत में उन्हें हजारी बाग मेडिकाल कॉलेज में इलाज के लिए लागया, जानकारी के लोग जुटने लगे, लोग को जुटता देख एक आपराधियों ने अचानक गोली चला दी, गोली असोग महता के शाती में लगी वही जुटने लगे, ग्रामिनों को आता देखकर आपराधियों बाइक छोड़कर फरार हो गया, पुलिस मोके अरपांची और मामले की चा अगली बड़ी कबर की बात करें तो मौरिया एक्सप्रेस अब एक जनवरी तक चलेगी, पुजा स्पेसल ट्रेनों के परिचलन अवधी में बिस्तरित किया गया है, ट्रेन में सभी सीट अरक्षित स्रेनी की होंगी ये तथा जो है, इसे यात्रा करने वाले यात्रियों को कोरोना संक्रमन के मानकों का पालन करना होगा, रेलवे ने ट्रेन संख्या 02527 हटिया गोरकपूर पूजा बिसेस गारी एक जन्मरी 2021 तक चलाने वा ट्रेन संख्या 05028 गोरकपूर हटिया पूजा बिसेस गारी 31 दिसंबर 2020 तक चलाने का निरने लिया है, ट्रेन का परिचल के लक्ष और कोरोना जांच की सोच कर स्वास्थ भाग सोट टूनेट मसीन खरीद रहा है 14 कोड़ 56 लाख रुपए की लागश से मसीन खरीदी जाएगी 24 नमबर को इस संबन्ध में आदेश जारी कर रासे आवंटत कर दी गई है साथ भाग के अधिकारियों ने कहा है कि कोरोना जांच के लिए जो है आटिक पीसी आर मसीन को खरीदने पर विचार हुआ था लेकिन पीबी उनमूलन वक्ट कोरोना जांच की सोच कर टूनेट मसीन खरीदने पर पैसला लिया गया है अगली बड़ी कबर की बात करें तो किसान मजदूर बिरोधी काला कानून वापस लेकेंदर स्तरकार संसंद में पास हुए तीन किरसी बिधायकों का बिरोध सुकरबार को साणक पर दिखाई दिया अखिल भारतिय किसान संगर समन्वे समिती के बैनर तोले किसानों ने सही चौक से लिखकर राजबौन तक मार्चा निकाल कर बिल का बिरोध किया है अखिल भारतिय किसान सभा के अध्यक्ष भुनेश्वर परसाद महता और माले बिधायक विनोस सिंग के नेत्युत में बिरोद कर रहे किसानों का आरोप है कि केंदर के जो है इस बिल से लिम्तम समर्थन मूल की वस्था खत्म हो जाएगी और जो किर्सी छेतर में बड़े पुझियों के हाथों में चला जाएगा इस दोरान सभा को समबोधित करते हुए श्री महता ने कहा है कि तीनों बिधायक वापस लिये जाने तक वो अपनी लड़ाई जारी रखेंगे सभा के दोरान दिल्ली में संसद भवाउन का घेरावा करने जारही किसानों पर वाटर केणन आसु गैस चोणने और लाठियों बरसाने जाने की जोहे निंदर की है सभा में किसानों ने जारकन की सरकार से विधान सभा के 27 बुलाकर किसान विरोधी कानून को द्रिस्ट करने की मांगी है अगली बली खबर की बात करें तो 4 करोड 14 लाग गमन केस में दोसी पाएगे सहकारी बैंक के ततकारिन एजियम सरकेला सहकारी बैंक के 4 करोड 14,30,000 रुपे के गमन केस में मामले में CID ने जाच के दोरान बैंक ततकालिन एजियम संदीब जयन को दोसी पाया है CID ने उनके खिला बिभाग से मुकादमा चलानी का अनुमती मांगे थी सिक्षा बिभाग के कारियों की समिक्षा बैटेक में डिजिटल माधियम से पढ़ाई के लिए बनाये वार्टसप गुरुप को छोड़ने वाले CRP एवम जो सिक्षा को की सिल्दरी काटने का निर्म में दिया गया है गुरुबार को जो है समान नाले इस्ति सभागार में अब पयुक्ति राम निमास यादो अध्यक्स में जो है सिक्षा बिभाग के कारियों की समिक्षा बैटेक आयुजित की गई थी अगली बड़ी क्वर की बात करें तो रांची में पोश्ट मास्टर ने किया कोड़ों का घुटाला दस साल से कर रा था ठटगी डाग बिभाग में घोटाले का सिलसला जारी है अब तत जो है रांची के पोश्ट आपिस से ही घोटाले की दो मामले सामने आ चुके हैं अब नया मामला बचत खाते से जुड़ा है जहां पर पोश्ट मास्टर ने ग्रहांको के विश्वास का फाइदा उठा कर करोड़ो की चपत लगाई है सालों से जो है पोश्ट मास्टर ने विभिन ग्रहा को से बचत खाते में जमा कराने के नाम पर पैसे तो ले रखा है लेकिन वो पैसे सरकारी खातों के बज़या अपने खातों में जमा करा रखा था जैसे ही विभाग को जो है भनक लगी तो जो है हलकम मच गया इधर जो है इस घटना के बाद पोस्ट मास्टर के परार होनी के सुचना है हाला कि विभा का करना है कि इस मामले की जांच के लिए आदेश दे दिया गया है तो ये थी आज की जहरकन की टॉप बड़ी कबरे इसी तरह जो है जहरकन की हर छोटी बड़ी कबर देखने के लिए आप मारे चानल न्यू जहरकन चानल को सस्क्राइब करके बैल आकन प्रिस कर दिजिए जिससे आपको जो है जहरकन की हर छोटी बड़ी कबर का ब्रीट अब तक पहुंचता रहे साथ ते साथ जो है आपना सुजा हमारे साथ सेर कर सकते हैं आप comment box में आपनी राय जरूर हमारे साथ साथ करें अगर आपको ये वीडियू अच्छी लगे तो प्रीस लाइक करें कोमने करें और आपने दोस्तों के साथ सेर करें तो चलिए मिलते हैं नेक्स डे, नेक्स खबरों के शाथ